नमस्ते, चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की कक्षा। और जो हमारी आज की कक्षा है वो आधे अधूरे नाटक की कथावस्तु पर आधारित है। और कथावस्तु देखने के साथ, इस नाटक की कथावस्तु देखने के साथ साथ हम नाटक के जो प्रमुख कथन है उनको भी देखेंगे, ठीक है, उनको भी समझेंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं आधे अधूरे नाटक की, तो ये मोहन राकेश जी द्वारा लिखा गया नाटक है, जो समाज के मध्यम वर्गीय शहरी परिवार की जो स्थिति है उनकी कहानी इसमें लिखी गई है, ठीक है। अब जब मोहन राकेश जी ये नाटक लिख रहे थे तो ये मध्यम वर्गीय शहरी परिवार की स्थिति कैसे दर्शाने लगे, क्योंकि इनसे पहले जो नाटक लिखे जाते थे या तो वो भारत की सामाजिक राजनीतिक स्थिति को दर्शाते थे या फिर ऐतिहासिक नाटकों नाटक लिखे जाते थे। जैसे प्रसाद जी थे तो वो क्या करते थे, वो ऐतिहासिक नाटक लिखते थे, क्योंकि जो प्रसाद जी का समय था वो राष्ट्रीय आंदोलनों का समय था। प्रसाद जी के समय राष्ट्रीय आंदोलन देश में चल रहे थे और प्रसाद जी इतिहास के नाटकों के माध्यम से देश की जो जनता है उसमें क्या करते, गौरव जगाना चाहते थे, ठीक है। वैसे ही जब भारतेंदु हरिश्चंद्र जी नाटक लिख रहे थे तो भारतेंदु जी का जो नाटक युग था वो अंग्रेजों के शासन अधीन था, ठीक है। भारत जो था वो अंग्रेजों के अधीन था। शासन जो है कौन करता था, अंग्रेजी। तो इसीलिए वो अपने नाटकों में विक्टोरिया का भी जिक्र करते हैं, ठीक है। और विक्टोरिया के समय को, विक्टोरिया के शासन को राम राज सा कहते हैं। भारत दुर्दशा में आप देख देखेंगे कि उन्होंने भारत की जो स्थिति है, भारत को कैसे अंग्रेज़ों ने लूटा, कैसे मुसलमानों ने लूटा, इस प्रतीक बनाकर भारत दुर्दैव को वो प्रस्तुत करते हैं जनता के सामने, है ना। अंधेर नगरी में वो भारत की राजनीतिक, प्रशासनिक, आर्थिक व्यवस्था पर जो है व्यंग कसते हैं। और एक तरीके से अंग्रेजी माध्यम, जो अंग्रेजी सरकार है, ब्रिटिश सरकार, उसके भी शासन पर तंज कसते हैं। तो अब आधे अधूरे नाटक की कथावस्तु कैसे स्थितियां बदल गई कि ना वो इतिहास पर लिखी गई, ना भारत के जीवन, भारत के दर्शन पर लिखी गई या भारत के राजनीतिक सामाजिक स्थिति पर लिखी गई। यहाँ पे तो मध्यम वर्गीय परिवार की स्थितियां लिखी जाने लगी। क्यों? क्योंकि स्वतंत्रता के बाद भारत का विभाजन भी हुआ, दो विश्व युद्ध की त्रासदी विश्व झेल चुका था, ठीक है, उसमें भारत भी शामिल था। तो जो जनता थी उसमें क्या था, तनाव था, कुंठाएं भरी हुई थी। तो वो सारी स्थितियां, क्योंकि आदमी तनाव में होगा, जब विश्व युद्ध हुआ तो आर्थिक स्थिति भी कमजोर हुई, तो जो मध्यम वर्गीय परिवार है उनका और जो शहर में रह रहे हैं उनके संघर्ष को इसमें मोहन राकेश जी ने दिखाया है। इनसे पहले ऐसा नाटक किसी ने नहीं लिखा था। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की कक्षा। तो आज की कक्षा में हम नाटक की कथावस्तु और जो नाटक से संबंधित कथन है उनको देखेंगे। नाटक का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में होता है। ठीक है, यह नाटक धर्मयुग साप्ताहिक पत्रिका में सर्वप्रथम प्रकाशित हुआ। ध्यान रखिएगा इसका, ये महत्वपूर्ण है। यह नाटक धर्मयुग साप्ताहिक पत्रिका में प्रकाशित हुआ। ठीक, इस नाटक का प्रथम मंचन ओम पुरी ओम शिवपुरी के निर्देशन में दिशांतर द्वारा तीन अंकों में प्रकाशित हुआ। ठीक है, पहले जो दो अंक थे वो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को प्रकाशित हुए और जो तीसरा अंक था वो 19 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को प्रकाशित हुआ। यह सत, यह स्वतंत्रोत्तर नाटक है। स्वतंत्रोत्तर मतलब स्वतंत्रता के बाद का नाटक। तो मैंने आपको बताया दो विश्व युद्ध की त्रासदी विश्व झेल चुका था। ठीक है, भारत का विभाजन भी हो चुका था। कई सारी ऐसी घटनाएं थी जो हो रही थी, जो जिससे आ, जो स्थिति है जनता की वो कैसी थी, कुंठाओं से भरी हुई थी, तनाव में थी। ठीक, मध्यम वर्गीय जीवन की विडंबना को विडंबनाओं का चित्रण है। ध्यान रखिएगा इसको, तीन अंकों में प्रकाशित हुआ। पहले दो अंक 26 जनवरी उन्नीस सौ उनसठ, फिर 19 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर। बढ़ती आर्थिक समस्या के संभाव्य को दिखाया गया इसमें, सामाजिक संबंधों के प्रति विरक्तता को दिखाया गया, पारिवारिक विघटन को दिखाया गया और मानवीय असंतोष को दिखाया गया। मानवीय असंतोष तो होगा ही। प्रेम विवाह की दुष्परिणाम और स्त्री पुरुष के संबंधों में तनाव को दिखाया गया। यह सामाजिक नाटक है। पारिवारिक विघटन की जीवन स्थितियों को दर्शाने वाला नाटक है। यह विवादों से घिरा रहा। ये नाटक हमेशा कैसा था? विवादों से घिरा हुआ नाटक था। और ध्यान रखिएगा कि ये स्त्री केंद्रित नाटक है, ये भी ध्यान रखिएगा। सामाजिक और विवादों से घिरा हुआ नाटक था। अब इसके पुरुष पात्र जो है उनको देखते हैं हम।
काले सूट वाला आदमी जो कि पुरुष एक, पुरुष दो, पुरुष तीन तथा पुरुष चार की भूमिकाओं में भी है। मतलब जो ये काले सूट वाला आदमी है ये पुरुष एक, पुरुष दो, पुरुष तीन, पुरुष चार की भूमिकाओं में आता रहता है। पुरुष एक के रूप में वेशांतर पतलून कमीज महेंद्रनाथ सा, ठीक है। और सावित्री स्त्री का पति है। बाईस साल का दाम्पत्य जीवन ये लोग बिता चुके हैं। जी जिंदगी से अपनी लड़ाई हार चुकने की छटपटाहट लिए। परिवार में अपने आप को बॉस की तरह पाता है कौन? महेंद्रनाथ। ठीक। अब वह केवल एक ठप्पा, एक रबड़ का टुकड़ा है। महेंद्रनाथ का परिवार दिल्ली में रहता है। अन्य पुरुषों से पत्नी के संबंधों को लेकर असहज है। पुरुष दो के रूप में पतलून और बंद गले का कोट। ध्यान रखिएगा, पुरुष एक में क्या दिखाया गया? पतलून और कमीज। ठीक है, महेंद्रनाथ। अब पुरुष दो के रूप में कौन आ रहा है? पतलून और बंद गले का कोट पहने कौन? सिंघानिया। सावित्री का बॉस। इससे सावित्री अपने लड़के की नौकरी की सिफारिश करती है। असंबद्ध असंबद्ध बातें करता है। अपने आप से संतुष्ट फिर भी आशंकित। आशंकित कौन? पुरुष दो। फिर बात करें पुरुष तीन की, तो पुरुष तीन के रूप में पतलून टी शर्ट पहने आदमी आता है और जिसका नाम है क्या? जगमोहन। यहाँ पुरुष दो सिंघानिया, पुरुष तीन जगमोहन। सावित्री का पुराना मित्र है जगमोहन, वर्तमान में पुनः दिल्ली ट्रांसफर हो गया है। सावित्री का अंत में जगमोहन के साथ, जो सावित्री है वो अंत में जगमोहन के साथ जाना चाहती है, परंतु असफल हो जाती हैं। अपनी सुविधा के लिए जीने का दर्शन पूरे हाव भाव में किसमें दिखता है? जगमोहन में। ठीक है। पुरुष चार के रूप में पतलून के साथ पुरानी कोट का लंबा, पुरानी काट का लंबा कोट कौन पहन के आता है? जुनेजा। पुरुष चार जुनेजा, महेंद्रनाथ का मित्र तथा पुराना बिजनेस पार्टनर। नाराज व्यथित होकर महेंद्रनाथ जुनेजा के घर जाता है। स्त्री से महेंद्र को मुक्त, स्त्री से माफ करिएगा, सावित्री से महेंद्र को मुक्त कराने का आग्रह करता है। स्वभाव में इसके काइयापन है। स्त्री पात्र में देखिए कौन कौन है। स्त्री उम्र चालीस को छूती हुई सावित्री केंद्रीय पात्र है इस नाटक का, ध्यान रखिएगा। सावित्री नाटक का क्या है? केंद्रीय पात्र है। पुरुष एक की पत्नी है स्त्री। एक पूर्ण मनुष्य की तलाश है सावित्री को। पारिवारिक जीवन में जिम्मेदारियों तथा अन्य सदस्यों की लापरवाही से तंग आ चुकी है सावित्री।
फिर खींच और तनाव से ग्रस्त रहती है। बड़ी लड़की, उम्र 20 साल से ऊपर नहीं, बिन्नी, सावित्री के दोस्त मनोज के साथ भागकर शादी की। भाव में परिस्थितियों से संघर्ष का अवसाद, उतावलापन, कभी-कभी उम्र से बढ़कर बड़प्पन, पूरे व्यक्तित्व में एक बिखराव मिलता है बिन्नी के, जो सावित्री की बड़ी लड़की है। अब घर में अपने आप को बेगाना सा महसूस करती है। छोटी लड़की उम्र 12 और 13 के बीच, इसका नाम है किन्नी। भाव, स्वर, चाल, हर चीज़ में विद्रोह की भावना, स्कूल की विद्यार्थी है। लड़का उम्र 21 के आसपास, जिसका नाम है अशोक। ध्यान रखिएगा, ये पात्र पूछे जाते हैं। बीएससी की पढ़ाई अधूरी, एयरफोर्स की नौकरी छोड़ी, चेहरे से यहाँ तक कि हंसी से भी झलकती खास तरह की कड़वाहट। कथासार देखिए, यह नाटक दो भागों यानी उत्तरार्ध और पूर्वार्ध में विभक्त है। आधे अधूरे एक आधुनिक मध्यवर्गीय शहरी परिवार की कहानी है। महेंद्रनाथ बेरोजगार है, उसकी पत्नी सावित्री नौकरी से घर चलाती है। वह अपने पति को असफल और अपूर्ण मानती है। एक पूर्ण मनुष्य की तलाश में वह जगमोहन, सिंघानिया, जुनेजा तथा मनोज से मिलती है, परंतु अंततः उसकी तलाश अपूर्ण रह जाती है। महेंद्रनाथ अपनी बेगारी से उपजी अशक्तता से क्षुब्ध है। पति पत्नी के मध्य यह तनाव बच्चों बिन्नी, किन्नी, अशोक पर बुरा प्रभाव डालता है। उसमें असंतोष की, असंतोष तथा विद्रोह की भावना भरी हुई है। किसमें? बच्चों में। महेंद्रनाथ बेरोजगार पुरुष है। उसकी जो पत्नी है सावित्री, वो नौकरी करके घर का खर्च उठाती है और वह अपने जो पति है महेंद्रनाथ है, पुरुष एक, महेंद्रनाथ महेंद्रनाथ पुरुष एक है, ध्यान रखिएगा, उसको असफल और अपूर्ण मानती है। सावित्री की दो बेटियां हैं और एक बेटा भी है। बेटा भी बेरोजगार रहता है। बेटी भी घर के तनाव से मुक्त होने के लिए भाग जाती है। छोटी बेटी खुद को उपेक्षित समझती है। क्यों? क्योंकि जो सावित्री है वो पूरा दिन कहाँ नौकरी पर काम करती है, तो छोटी बेटी के साथ रह नहीं पाती। पूर्वार्ध प्रमुख कथन देखिए। आदमी जो जवाब दे जिसके चेहरे से भी झलकना चाहिए। पुरुष एक बड़ी लड़की से कि दो आदमी जितना ज़्यादा साथ रहे, एक हवा में सांस ले, उतना ही ज़्यादा अपने को एक दूसरे से अजनबी महसूस करें। बड़ी लड़की स्त्री से।
पर कौन सी अड़चन उसके हाथ से छलक गई चाय की प्याली या उसके दफ्तर से लौटने में आधे घंटे की देरी, ये छोटी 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 बातें अड़चन नहीं होती मगर अड़चन बन जाती हैं। एक गुबार सा है जो हर वक्त मेरे अंदर भरा रहता है और मैं इंतज़ार में रहती हूँ कि जैसे कब कोई बहाना मिले जिससे उसे बाहर निकाल लूँ। और ये कथन किसका है? बड़ी लड़की का स्त्री से। अब यहाँ देखिए कि मैं इस घर से ही अपने अंदर कुछ ऐसी चीज़ लेकर गई हूँ जो किसी भी स्थिति में मुझे स्वाभाविक नहीं रहने देती, बड़ी लड़की स्त्री से। क्योंकि मुझे कहीं लगता है कि कैसे बताऊँ क्या लगता है, जितने विश्वास के साथ यह बात कहता है उससे मुझे अपने से एक अजब सी चिढ़ होने लगती है। मन करता है आसपास की हर चीज़ों को तोड़ फोड़ डालें, कुछ ऐसा कर डालूं जिससे उसके मन को कड़ी से कड़ी चोट पहुंचा सकूं। उसे मेरे लंबे बाल अच्छे लगते हैं, इसलिए मैं सोचती हूँ जाकर कटा आऊँ। वह मेरी नौकरी करने के हक में नहीं है, इसलिए चाहती हूँ कहीं भी कोई भी छोटी मोटी नौकरी कर ले, कुछ भी ऐसी बात जिससे एक बार वह अंदर से तिलमिला उठे, पर पर कर मैं कुछ भी नहीं पाती और जब नहीं कर पाती तो खींच कर, ये कौन कहता है? बड़ी लड़की स्त्री से कहती है। कई कई दिनों के लिए अपने को उससे काट लेती हूँ, पर धीरे धीरे हर चीज़ फिर उसी ढर्रे पर लौट आती है। सब कुछ फिर उसी तरह होने लगता है जब तक कि हम नए सिरे से उसी खोज में नहीं पहुँच जाते। मैं यहाँ आती हूँ तो सिर्फ इसलिए, कौन कहता है? बड़ी लड़की। मेरा अपना घर, हाँ, और मैं आती हूँ कि एक बार खोजने की कोशिश कर देख सकूँ क्या चीज़ है वह मेरे घर जिसे ले जाकर बार बार मुझे हीन किया जाता है। लगभग टूटते स्वर में, तुम बता सकती हो मामा क्या चीज़ है वह और कहाँ है वह? इस पर खिड़कियों, दरवाज़ों में, छत पर, दीवारों में, तुम में, डैडी में, किन्नी में, अशोक में कहाँ छिपी है वह मनहूस चीज़ जो वह कहता है कि मैं इस घर से अपने अंदर लेकर गई हूँ। बड़ी लड़की, ये सावित्री होगा, स्त्री नहीं।
किसे सुना सकता हूँ? कोई है जो सुन सकता है, जिसे, जिन्हें सुनना चाहिए वे सब तो रबड़ स्टैम्प के सिवा कुछ समझते नहीं, सिर्फ ज़रूरत पड़ने पर इस स्टैम्प का ठप्पा लगाते हैं। पुरुष एक किससे कहता है? सावित्री से। फिर जिंदगी चौपट करने का जिम्मेदार मैं, तुम्हारी ज़िंदगी चौपट करने का जिम्मेदार मैं हूँ, इन सब की जिंदगियाँ चौ-, जिंदगियाँ चौपट करने का जिम्मेदार मैं हूँ, फिर भी मैं इस घर में चिपका हूँ क्योंकि अंदर से मैं आराम तलब हूँ, घर घुसरा हूँ, मेरी हड्डियों में जंग लग रही है। कौन कह रहा है? पुरुष कहता है सावित्री से। ठीक है, आज तक किसी को बुलाया है तुमने? किस वजह से बुलाया है? उसकी किसी बड़ी चीज़ की वजह से। एक को वह इंटेलेक्चुअल बहुत बड़ा है, दूसरे को क्योंकि उसकी तनख्वाह पाँच हज़ार है, तीसरे को उसकी तख्ती चीफ मिनिस्टर चीफ कमिश्नर की है। जब भी बुलाया है आदमी को नहीं, उसकी तनख्वाह, नाम और रुतबे को बुलाया है। लड़का कहता है किससे? सावित्री से। ठीक है, महसूस करना ही महसूस नहीं होता, और कुछ महसूस होना शुरू हुआ जब तो पहला मौका मिलते ही घर से चली गई। लड़का कहता है बड़ी लड़की से। ये सब सावित्री के लड़के के विषय में बात हो रही है। ठीक है, उत्तरार्थ, इतने साधारण ढंग से उड़ा देने की बात नहीं है अंकल, मैं यहाँ थी तो मुझे कई बार लगता था मैं एक घर में नहीं चिड़ियाघर के एक पिंजरे में रहती हूँ। आप यहाँ आप शायद सोच भी नहीं सकते क्या क्या होता है। डैडी का चीखते हुए मम्मा के कपड़े तार तार कर देना, उनके मुंह पर पट्टी बांध कर उन्हें कमरे में बंद कर कर पीटना, खींचते हुए गुसलखाने में कमोड पर ले जाकर, मैं तो बयान भी नहीं कर सकती कितने कितने भयानक दृश्य मैंने इस घर में देखे हैं। कोई भी बाहर का आदमी उस सबको देखता जानता तो यही कहता कि क्यों नहीं बहुत पहले ही ये लोग। कौन कह रहा है? बड़ी लड़की पुरुष चार से कह रही है। ठीक, तो ये है इसके प्रमुख कथन जो मैंने आपको बताए। मनोज का बड़ा नाम था, मनोज का बड़ा नाम था, उस नाम की डोर पकड़कर ही कहीं पहुंच सकने की आखिरी कोशिश में तुम पर एकदम बौर आ गई। तुमने पाया कि वह उतने नाम वाला आदमी तुम्हारी लड़की को साथ लेकर रातों रात इस घर से, कौन कह रहा है? पुरुष चार, किससे कह रहा है? सावित्री से। ठीक है, तो ठीक है, वह नहीं आएगा, वह कमज़ोर है, मगर इतना कमज़ोर नहीं, तुमसे जुड़ा हुआ है मगर इतना जुड़ा हुआ नहीं, उतना बेसहारा भी नहीं जितना वह अपने आप को समझता है। वह ठीक से देख सके तो एक पूरी दुनिया है उसके आसपास। मैं कोशिश करूँगा कि वह आँख खोलकर देख सके। कौन कह रहा है? पुरुष चार, किससे कह रहा है? सावित्री से। ठीक है, तो ये थे हमारे आज की जो नाटक है आधे अधूरे, उसकी कथावस्तु और प्रमुख कथन। ठीक है, हम नाटकों से संबंधित प्रश्न भी हल कर रहे हैं और जो मोहन राकेश के नाटक है आषाढ़ का एक दिन, उनको भी पूरा करने के बाद हम दोनों से संबंधित प्रश्नों को भी देखेंगे। ठीक है, चलिए पढ़ते रहिए। धन्यवाद।